कोट की लतार और शेर की दहार दोनों से ही अच्छे अच्छों को डर लगता है नमस्कार सियासी नुक्ता विद मुक्ता में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूं मुक्ता सिंग आम आदमी पार्टी के राजसभा सांसद संजय सिंग 181 दिन बाद जेल से बाहर आए है तो आम आदमी पार्टी के कारेकरता जश्ट मना रहे है संजय सिंग के लिए पोस्टर लगा रहे हैं कि शेर बाहर आ गया लेकिन अब शायद संजय सिंग 6 महीने पहले वाले शेर की तरह दहार नहीं पाएंगे क्योंकि कोट ने उनको जमानत तो दी है लेकिन उसमें कई शर्तें जोड़ दी है आम आदमी पार्टी के कथिर शेर पर सियासत के मैदान में कैसे छड़ा है घमासान देखे दिली के शराब घोटाले में 6 महीने से तिहार जेल में बंद आम आदमी पार्टी के सांसत संजय सिंग की रहाई हुई तो आम आदमी पार्टी ने राहत की सांस ली पार्टी इतने जोश में आ गई कि संजे सिंग को शेर बताने लगी आपने ट्विटर पर संजे सिंग का एक पोस्टर शेर किया जिसमें संजे सिंग के पीछे शेर को दहाड़ते हुए दिखाए गया है इस पोस्टर के साथ आपने कैप्शन में लिखा सुप्रीम कोर्ट के आदेश से आपका शेर संजे सिंग आज़ाद बाहरा गया है अब तानाशाह के सारे मनसूबे धीरे धीरे नाकामयाब होंगे वो दिन दूर नहीं जब आपके खिलाफ बीजेपी की पूरी साजिश थारशाई होगी सत्यकी जीत हुई है इनकलाब जिंदाबाद जब संजे सिंग तेहार से अपने घर के लिए निकले तो उनके समर्थकों ने जमकर नारे बाजी की वहां मौजूद लोगों ने शेर है शेर है संजे सिंग शेर है का नारा लगाकर अपने नेता का स्वागत किया संजे सिंग को जमानत उस समय मिली है जब पार्टी के सबसे बड़े नेता दिली के मुख्यमंत्री और आमादमी पार्टी के राष्ट्रे संयोजक अर्विंद केजरिवाल जेल में है उसी तिहार जेल में जिसमें संजे सिंग छे महीने से बंद थे संजय सिंग को जमानत मिलने पर आम आदमी पार्टी में खुशी की जबर्दस लहर देखी जा रही है पूरी आम आदमी पार्टी ने संजय सिंग को शेर बताया है सियासत, narrative और perception बनाने का खेल होता है आम आदमी पार्टी शराब घुटाले में चल रही कानूनी प्रक्रिया से भली भाती वाकिफ है उसे बहुत अच्छे से पता है कि संजे सिंग को जमानत मिली है तो उसके क्या माइने है लेकिन संजे सिंग की जमानत को पार्टी सियासी तौर पर वुनाना जाती है संजे सिंग की जमानत का निरेटिव ऐसे बनाय जा रहा है जैसे वो बेगुनाह साबित हो गए हो कानूनी तौर पर देखें तो इसमें अभी भी कई पेच है शराब घुटाले के आरोप में ग्रफतार आम आदमी पार्टी के सांसत संजे सिंग को जमानत तो मिल गई है के बाद केस का ट्रायल पूरा होने तक संजे सिंग को गिरफतार नहीं किया जा सकता है सुप्रीम कोट ने अपने आदेश में कहा कि जमानत के दौरान संजे राजनितिक गतिविधियों में शामिल होने के हगदार होंगे ये कई बाते हैं जो संजे सिंग और आम आदमी पार्टी को सुकून दे सकती है सबसे बड़ी बात तो ये है कि वो राजनितिक गतिविधियों में शामिल हो सकते हैं कोट ने संजे सिंग को जमानत तो दी लेकिन कुछ शर्ते भी तैकी है जिसमें पहली और सबसे बड़ी शर्त ये है कि वो केस को लेकर कोई टिपड़ी नहीं करेंगे इसी में सबसे बड़ा सियासी पेंच है संजे सिंग शराब भोटाले के बारे में जनता की अदालत में कुछ भी बता नहीं पाएंगे और बीजेपी समेत उनके विरोधी उनको इसी मामले में घेरेंगे दूसरी शर्त है कि सबूतों के साथ छेड़ शार नहीं करेंगे तीसरी शर्त ये कि संजे सिंग दिल्ली अंसियार छोड़ कर नहीं जाएंगे अगर दिल्ली NCR छोड़ कर जाना है तो इसकी जानकारी देनी होगी चौती शर्थ उन्हें अपना पासपोर्ट जमा करना होगा पांचवी शर्थ है कि संजय सिंग की लोकेशन पर नजर रखी जाएगी और छट्वी शर्थ है कि उन्हें शराब घोटाले में की जा रही जाँच में सहयोग करना होगा आम तोर पर भृष्टाचार के मामले में जमानत मिलने पर किसी को भी इन शर्थों का सामना करना पड़ता है लेकिन संजय सिंग राजनेता है तो उनके लिए इन में से कई शर्थें मुसीबत का सबब बन सकती है संजय सिंग को जमानत मिलने पर आम आदमी पार्टी में तो मानो जान लोट आई है संजय सिंग शेर कितरह दहाडेंगे उसका तो अभी इंतजार है लेकिन आम आदमी पार्टी के नेता बीजे पी पर दहारने लगे है सुप्रीम कोट की तीन जजों की बेंच ने इडी को चेतावनी दी उन्होंने कहा कि अगर आप इस जमानत का विरोध करोगे तो हम इस पर फैसला लिखेंगे मेरिट्स पे फैक्स पे रिखेंगे और फैक्स आपके विरोध में है संजे सिंग के खिलाफ कोई भी सबूत आपने नहीं दिया ना पैसे का सबूत दिया किसी आदमी ने नौ बार गवाही दी संजे सिंग के बारे में नहीं कहा दसवी गवाही में आपने उस पे दबाव डालके उससे कुछ कहलवा दिया तो कोट ने कहा ये कैसे हो सकता है इसलिए E.D. ने लंच के बाद केंदर सरकार से बात करके कहा कि हम इसका विरोध नहीं करेंगे क्योंकि अगर विरोध करते और कोट जमानत देती जैसा कि कोट ने पहले ही कह दिया था तो ये पूरा का पूरा केस हावा में उड़ जाता पूरा का पूरा केस ही खत्म हो जाता इसलिए सिर्फ अपनी इज़त और इस केस को चलाए रखने के लिए E.D. ने उनकी जमानत पे सरिंडर कर दिया संजय सिंग को जमानत मिलने पर विपक्ष के नेता भी हूंकार भर रहे है अखिलेश यादव तो कह रही है जिस तरह आम आदमी पार्टी के सांसत संजय सिंग को राहत मिली है उसी तरह से अर्विन केज जिवाल और हेमन सुरेन को भी नयाय मिलना चाहिए अकिलेशन गरफतारियों को पूरी दुनिया में भारत की बदनामी बता रहे है संजे सिंग को जमानत मिलने के बाद आमादमी पार्टी और उनके साथी भले ही जश्ट मना रहे है लेकिन ये उनको अभी प्रस्टाचार के मामले में बेदाग होने का सबूत नहीं मिला है अभी पार्टी के बड़े नेताओं समेथ कोई भी इस मामले में बरी नहीं हुआ है बीजेपी कह रही है कि संजे सिंग की जमानत पर आमादमी पार्टी और विपक्ष को बहुत इतराने इठलाने की ज़रूत नहीं है देश का नियायले स्वरुत्तम है और देश का नियायले सब्तंत्र है लेकिन दुर्भागे है आमानी के पार्टी के नेता जब तो उनको सूट करता है तब तो नयायले के निरने का स्वागत भी करते हैं डोल भी बजाते हैं और मठाई भी बाटते हैं और बाद में इसको क्रिटिसाइज करते हैं और ये सबतंतरता अंदोलन से छूटका नहीं आये शराव गुटाले में दोखा दड़ी जाल साजी वे ब्रश्टाचार के केस में जमानत पर आये हैं डोल बजाने और मुठाईयां बांटने वाले ये द्यान रखें कि ब्रश्टाचार दोखा दड़ी वे जाल साजी दिल्ल के लोगों के साथ करने वाले ये आम आदनी पार्टी के नहीं था चुनाव सिर्पर हैं जमानत मिलने के बाद संजय सिंग अपनी पार्टी और विपक्ष में कितना जोश भर पाते हैं इस पर सभी की निगाहें लगी हुई है इस मामले में लालू यादों की जमानत का जिक आज भले दिल्ली में आम आदमी पार्टी और सरकार की कमान समहाल रहे हो लेकिन संजय सिंग की दिल्ली के अलावा यूपी गोवा और पंजाब जैसे राजियों में भी अच्छी पकड़ मानी जाती है आम आदमी पार्टी जिसे शेर कह रही है उसकी तहार चुनाव में कि